नमस्ते friends, welcome back to our channel. आज हम बनाएंगे एकदम मुलायम और फुली फुली puran poli. Puran poli जो है वो महाराष्ट्र की फेमस डिश है और इसको हम कुछ ट्रिक और टिप्स के साथ बनाएंगे कि आपकी puran poli भी बिल्कुल ही बन के परफेक्ट बन के रेडी होगी और बहुत ही फुली फुली और सॉफ्ट बन के रेडी होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। उसके लिए हमें चाहिए सबसे पहले यहाँ पे सोकी हुई चना दाल। 1 कप चना दाल ली है यहाँ पे मैंने और इसको 3 से 4 घंटे के लिए सोक कर लिया था। अब इसको अच्छे से क्लीन करने के बाद अब हम इसको कुकर में ट्रांसफ़र कर लेंगे और पानी डाल के इसको बॉइलिंग के लिए रख लेंगे। उससे पहले हम इसमें डालेंगे एक चुटकी भर हल्दी और थोड़ा सा ऑयल और अब इसको 3 से 4 सीटी के लिए हम रख देंगे। जब तक हमारा जो दाल है वो कुक होती है तब तक हम अपना आटा जो है वो लगा लेते हैं। उसके लिए यहाँ पे मैंने 1 कप आटा लिया है और सेम क्वांटिटी का यहाँ पे मैदा लिया है। कई लोग इसको सिर्फ आटे से भी बनाते हैं और कई लोग मैदे से भी बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने हाफ हाफ क्वांटिटी का लिया है और इससे भी बहुत अच्छे बनके तैयार होगी। अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा चुटकी भर नमक और साथ में डालेंगे एक छोटी चम्मच के लगभग हल्दी। हल्दी से जो कलर आता है बहुत ही अच्छा आता है। तो हल्दी डालने के साथ में अब डालेंगे इसमें 2 चम्मच ऑयल। अगर आप चाहें तो आटे को और सॉफ्ट करने के लिए आप इसमें जो घी होता है वो भी डाल सकते हैं। घी से जो होता है हमारा वो खस्ता बनती है और तेल से थोड़ी सॉफ्ट बनती है। तो मैंने यहाँ पे तेल का यूज़ किया, आप चाहें तो घी का भी कर सकते हैं। इसको अच्छे से मसलने के बाद में जैसे ये हाफ मसल जाएगा आटा, तो अब इसमें थोड़ा सा ऑयल और लगाएंगे हम लोग और उसको अच्छे से मसलेंगे ताकि जो आटा है वो सॉफ्ट हो जाए। जब भी हम फिलिंग वाला आटा बनाते हैं तो जो हमारा आटा होता है वो सॉफ्ट होना चाहिए, हार्ड नहीं। हमारी जो फिलिंग होती है वो अच्छे से पूरे जो जब हम रोटी बनाते हैं तो अच्छे से हर तरफ फैल जाती है। तो इस तरीके से अब हमने इसको थोड़ा सा 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देना है। अगर आप चाहें तो इसको 1 या 1.5 घंटे के लिए रेस्ट कर पे रख देंगे तो क्या होगा कि जो हमने मैदा इसमें डाला है ना वो सिकुड़ेगा नहीं जब भी हम रोटी बनाते हैं। तो यहाँ पे रेस्ट कराना इसको ज़रूरी है। तो मैंने यहाँ पे सिर्फ 15 से 20 मिनट का रेस्ट दिया है और हम अपना कुकर का वो देख लेते हैं कि हमारी जो दाल है वो पक गई है नहीं। तो हमारी दाल अच्छे से पक गई है, ज़्यादा ओवर कुक भी नहीं करनी है कि बिल्कुल मैशी हो जाए। तो अब हमने इसका जो पानी है वो निकाल के रख लेना है। वैसे जो पानी है उसका भी हम ग्रेवी बनाते हैं, लेकिन हमने ऐसा कुछ नहीं करना है अभी। अभी हमने सिर्फ अपनी puran poli बनानी है। तो अब एक पैन लेंगे और जो दाल है उसका पानी सारा निकल गया है। अब हम गैस ऑन करके इसको थोड़ा सा पका लेंगे और एक मैशर की हेल्प से इसको अच्छे से मैश कर लेंगे हमने अपनी दाल को, जितनी भी सॉफ्ट हो गई है ये। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो मैंने मैशर की हेल्प से सारा का सारा जो अपनी चना दाल है उसको मैश कर लिया है। और जैसे ये थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो अब हम डालेंगे इसमें गुड़। हम इसमें चीनी भी डाल सकते हैं, लेकिन हमने थोड़ा सा हेल्थी बनाना है तो अब इसमें डालेंगे हम गुड़।
तो ये यहाँ पे जो है पाउडर गुड़ था मेरे पास, आप गुड़ कोई सा भी ले सकते हैं। और इसका कलर भी डिपेंड करता है कि आप कैसा डार्क गुड़ लेते हैं या लाइट कलर वाला गुड़ लेते हैं। तो यहाँ पे ये जो गुड़ है मेरे पास वो थोड़ा सा डार्क कलर का है। तो आप देख सकते हैं कि ये थोड़ा सा मेल्ट होना शुरू हो गया है और थोड़ा सा लिक्विड ही हुई हो गया है। तो अब इसको हम पकाते रहेंगे, धीमी आंच पर चलाते रहेंगे और थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि जो गुड़ है वो सारा का सारा दाल के साथ में अच्छे से मिक्स हो गया है और एक हल्का सा डो बनना स्टार्ट हो गया है। तो जैसे ही इसका डो बन जाएगा तो अब हम अच्छे से इसको गैस को ऑफ़ कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। जैसे ही ठंडा हो जाएगा तो आप इसको और भी मैशर से अच्छे से मैश कर सकते हैं। मुझे थोड़ा सा फ़ाइन puran poli के लिए चाहिए ताकि जो जब हम इसकी वो बनाएंगे, रोटी बनाएंगे, puran poli बनाएंगे तो अच्छे से स्प्रेड हो जाए। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक छन्नी ली है और इसमें हम इस तरीके से इसको छान लेंगे ताकि बिल्कुल फ़ाइन जो हमारे पास दाल का मिक्सचर है वो इतना फ़ाइन रेडी हो गया है कि इसकी बॉल्स भी आप देख सकते हैं बहुत सॉफ्टली बन रही है। तो अब हम अपना स्टफिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो मेरा आटा है इसको हमने पहले गूंद के रख लिया, तो इसको पंद्रह से बीस मिनट लग गई हैं। तो अब इसको अच्छे से दोबारा से मसल लेंगे, थोड़ा सा और सॉफ्ट कर लेंगे इसको ताकि जो स्टफिंग हमारी अच्छे से हो जाए। तो यहाँ पे इस तरीके से बॉल लेनी है हमने और एक एक मैंने यहाँ पे सारी की सारी बॉल्स बना के रख ली है। अब एक एक करके हम थोड़ा सा सूखा आटा लेंगे और इसको अच्छे से थोड़ा सा जो पूरी साइज़ का है इस तरीके से बना लेंगे और अच्छे से जो दाल की जो बॉल है वो थोड़ा सा आटे से ज़्यादा लेनी है ताकि स्टफिंग हमारी हर तरफ से और पूरा अच्छे से फिल हो। तो इस तरीके से ऊपर से इसको बंद कर लेना है और राउंड अप करते हुए अब हमने इसको बेलन चकले के ऊपर रखना है और अपने हाथों से इसको थोड़ा सा पुश करके एक रोटी बना देनी है। अभी बेलन का यूज़ नहीं कर रही हूँ मैं, तो इस तरीके से करेंगे हम लोग। और फ्रेंड्स, आप जो स्टफिंग है इसकी उसको आप तीन से चार दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं, ख़राब नहीं होगी हमारी स्टफिंग। और आप कभी भी बच्चों को टिफ़िन के लिए या कभी मन करे तो आप बना के कभी भी खा सकते हैं। तो अब हमने इसकी जो रोटी है वो इस तरीके से पतली पतली बना लेनी है, जैसे स्टफिंग अच्छे से स्प्रेड हो जाएगी और हमारा जो आटा है वो भी ज़्यादा सिकुड़ नहीं रहा है। तो अब हमने तवा हमारा गर्म था, धीमी आंच पे हमने दोनों तरफ से जो puran poli है उसको अच्छे से पका लेना है। यहाँ पे मैं देसी घी का यूज़ कर रही हूँ, इससे बहुत अच्छा टेस्ट भी आता है और हेल्दी भी होता है, क्योंकि हमने इसमें वैसे भी गुड़ का यूज़ किया है तो गुड़ वैसे भी हेल्दी होता है, घी का यूज़ किया है, आटे का ज़्यादा मैदा नहीं है हमारे पास, तो ये बहुत ही हेल्दी बन के रेडी होती है और बहुत ही खाने में टेस्टी लगती है। इस तरीके से हमने सारी puran poli बना के रख लेनी है और ये आप इसको टिफ़िन में या ब्रेकफास्ट में, evening snacks के लिए कभी भी बना के खा सकते हैं। ये बहुत ही हेल्थी है। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो please like, share and subscribe my channel and मिलते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।